Good evening friends, welcome to other session of Share Academy. Basically second session है। अगर आप सभी ने हम लोगों का जो TradingSetup वाला वीडियो देखा है, ये Technical analysis की लर्निंग सीरीज़ है और इसी सीरीज़ का जो अगला वीडियो है वो आज हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर नहीं देखा है अभी तक तो आज के इस वीडियो को देखने का कोई मतलब नहीं है, पहले ये वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद फिर आइएगा ये वीडियो देखने के लिए, ठीक है। और आज हम लोग जिस पर्टिकुलर वीडियो के बारे में या फिर पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है सपोर्ट और रेसिस्टेंस ट्रेडिंग। क्वेश्चन ये है कि आखिर दूसरा वीडियो सपोर्ट और रेसिस्टेंस को लेकर क्यों है, तो अभी हम बता दे रहे हैं आपको गारंटी अपनी, ठीक है। जितने भी यूट्यूबर हैं जो भी आपको इंट्राडे या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग की कॉल्स देते हैं, ठीक है, यूट्यूब के ऊपर जितने भी हैं, Nifty जो सुबह से शाम तक लेके चला के बैठते हैं, इनके लाइव सेशंस चले जाइएगा या फिर जब ये दे रहे हो सेशंस उस समय सपोर्ट रेसिस्टेंस के अलावा अगर आपको और कुछ मिल जाए ना तो हमको बताइएगा, ठीक है। पूरी कहानी सपोर्ट रेसिस्टेंस की है। आप बिजनेस चैनल को ध्यान से देखिए, जब भी उनका डिस्कशन हो रहा हो कि जब कोई अपनी कॉल दे रहा हो तो वो कहते हैं कि अनिल जी इसने एक बेहद इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस लेवल ब्रेक किया है और ब्रेकआउट आया है, इसलिए ये शेयर बाय करने लायक है। हर जगह Technical analysis अगर आप बात कर रहे हैं तो वहां पे जो बाइंग की अपॉर्चुनिटी होती है वो दो तरीके की होती है। पहली है कि स्टॉक ऊपर भाग रहा है, that is called higher highs higher low, but उसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम होती है। मजेदार जो सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है वो होती है रेसिस्टेंस ब्रेक करने की, या फिर अगर नीचे जा रहा है शॉर्ट करना है तो सपोर्ट ब्रेक करने की। इसीलिए सपोर्ट रेसिस्टेंस जो है ना वो अपने आप में समझ लीजिए कि मतलब ऐसा अस्त्र है जिसको काटा ब्रह्मास्त्र है ये, ठीक है। अगर इसको आपने ठीक से सीख लिया तो TradingSetup के साथ आप सपोर्ट रेसिस्टेंस लगा दीजिए, इसके बाद आपको तीसरी चीज सीखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बात समझ आई? तो ग्रेविटी समझ में आ गई ना इस वीडियो की। अब इस वीडियो की ग्रेविटी के बाद में अब चलते हैं हम लोग, अगर एक बार ग्रेविटी आपको समझ में आ गई तो हम लोग चलते हैं चार्ट के ऊपर, ठीक है। तो कल हम लोगों ने सीखा था कि कोई भी चार्ट जब आपको सेटअप करना है तो उसके अंदर क्या-क्या डालना है। तो भाई एक तो कैंडल स्टिक डालनी है। अब कमेंट बॉक्स में हमको जवाब देते रहिएगा, कैंडल स्टिक अगर डालनी है तो किस टाइप की कैंडल स्टिक डालनी है, कमेंट बॉक्स में लिखिए तो पता चलेगा कि आपने कल वाला देखा है नहीं देखा है। कैंडल स्टिक डालने के बाद में तीसरी चीज़ क्या रखनी है, वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम रखने के बाद में एक इंडिकेटर और क्या डालना है सेटअप में, कमेंट बॉक्स में लिखिए, मूविंग एवरेजेस। दो मूविंग एवरेजेस डालने हैं, कौन कौन से हैं दोनों, एक्सपोनेंशियल, ठीक है। नाउ अब इसके बाद में आते हैं सपोर्ट रेसिस्टेंस के ऊपर। तो सबसे पहले सपोर्ट रेसिस्टेंस है क्या, तो बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में समझाएंगे, एकदम आसान भाषा में। चाहे कोई भी आप सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करिए, उसमें एक पड़ी डंडी आती है, ये वाली, ऐसे ये वाली डंडी, हॉरिजॉन्टल लाइन कहिए या कुछ भी कहिए, पड़ी डंडी, और एक आती खड़ी डंडी, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल लाइन जो होती है ये होती है सपोर्ट रेसिस्टेंस। अब आप कहेंगे कि भैया एक लाइन सपोर्ट और रेसिस्टेंस दोनों कैसे हो सकती है, सवाल सही है ना? बिल्कुल। जवाब यह है कि ये लाइन अपने आप में कुछ नहीं होती, आपको यहां पर आइंस्टाइन का सापेक्षता का सिद्धांत इस्तेमाल करना होता है। आप देखिए कहां से कहां लेके जा रहे हैं हम आपको, नॉर्मल Technical analysis में आइंस्टाइन को लेके आए हैं। सापेक्षता का सिद्धांत ये तय करता है कि ये पर्टिकुलर लाइन सपोर्ट होगी या रेसिस्टेंस। सवाल कैसे?
आप इस लाइन को देखते हैं किसके सापेक्ष में, इस ट्रेंड के सापेक्ष में। ये जो ट्रेंड चल रहा है ना, इस ट्रेंड के सापेक्ष में आप देखते हैं इस लाइन को। अब अगर ट्रेंड ऊपर से नीचे आ रहा है, यहां अगर ये ट्रेंड ऊपर से नीचे आ रहा है तो नीचे गिरती हुई चीज क्या करती है, कहीं सपोर्ट लेती है। इसलिए जब ट्रेंड ऊपर से नीचे आता है तो हम इसको सपोर्ट कहते हैं, इसी लेवल को। दूसरा, अगर कोई चीज नीचे से ऊपर जा रही है, आप गुब्बारा अपने कमरे में, गैस वाला गुब्बारा जो होता है, हीलियम वाला, हाइड्रोजन वाला, अपने कमरे में छोड़िए तो वो ऊपर जाता है, छत पे जाकर रुक जाता है। क्यों? उसको छत से रेसिस्टेंस मिल रहा होता है, वो ऊपर नहीं जा पाता। तो यही लेवल जब स्टॉक ऊपर से नीचे आ रहा होता है तो सपोर्ट बन जाता है, जब स्टॉक नीचे से ऊपर जा रहा होता है तो रेसिस्टेंस बन जाता है। एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन ये है कि आखिर ये चीज़ काम करती क्यों है? पहला तो है कि क्या ये चीज़ काम करती है, तो भैया काम करती है। दूसरा है कि आखिर ये चीज़ काम करती क्यों है, तो इसको समझिए कि ये क्यों काम करती है। मिसाल के लिए आपने कोई शेयर सौ रुपए पे खरीदा, ठीक, अब उसके बाद वो शेयर सौ रुपए से नीचे गिरा, नीचे गिरते हुए वो अस्सी रुपए पे आ गया। कुछ टाइम, छह महीने, एक साल रुका, एक साल के बाद वो शेयर दोबारा सौ रुपए आएगा। सबसे पहला एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए, इस मार्केट में ट्रेडर ज्यादा है या इन्वेस्टर? जाहिर है ट्रेडर ज्यादा है। ट्रेडर की जो उम्मीद होती है वो कितना रिटर्न होती है? चार पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस परसेंट, इतना ही। तो ये ज्यादातर ट्रेडर हैं, तो ये ट्रेडर सौ रुपए पे स्टॉक खरीदे, अस्सी पे चला गया, रुका रहा और उसके बाद एक साल के बाद वापस सौ पे आया। इस समय ट्रेडर का सबसे पहला रिएक्शन, जो आपका अपना रिएक्शन होगा, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग की तरह बात कीजिए। क्यों? साइकोलॉजी ऑफ मनी अगर आप बुक पढ़ें, काबिलियत देखिए जरा हमारी, मतलब कहां कहां का नॉलेज कहां कहां ला के पिरो रहे हैं, है ना। चलिए, साइकोलॉजी ऑफ मनी अगर आपने बुक पढ़ी हो तो वो बुक कहती है कि doesn't matter how much you know about money, but what matter is how you behave with the money. Basically पैसे के संबंध में सब कुछ बिहेवियर ही है और कुछ नहीं है। अगर आपका बिहेवियर सही है पैसे को लेके कि मेरे को कंपनी बाई करनी है और उसके बाद रोज रोज कंपनी नहीं देखनी, यह है बिहेवियर। अगर आपका बिहेवियर सही है तो आप मल्टी बैगर बनाएंगे। अगर आपका बिहेवियर सही नहीं है कि हर दूसरे मिनट आप देख रहे हैं कि शेयर कहाँ जा रहा है, तो गड़बड़। तो सिंपल सा हमको ये बताइए कि आप एक ट्रेडर हैं, आपने सौ रुपये पे स्टॉक खरीदा, अस्सी पे गया, वापस सौ रुपये पे आया, क्या करेंगे? देखिए परेशानी यह है कि यहाँ पे जितने बैठे हुए हैं ज़्यादातर लोग ये सब हमारी तरह गधों जैसा पेशेंस रखे हुए हार्ड कोर इन्वेस्टर हैं। तो मतलब जो हम लोग का तरीका है वो ये है कि करेंगे क्या, चुपचाप लेके बैठे रहेंगे। लेकिन जो रेगुलर ट्रेडर है वो क्या करता है पता है, अबे भाई बाइंग प्राइस आया, निकलो यहाँ से, कहीं और चलते हैं, क्योंकि उसको पता ही नहीं है, सी उसको नॉलेज ही नहीं है, इसी वजह से वो कर रहा है। तो ज़्यादातर ट्रेडर क्या करते हैं, वो उसी जगह से निकल जाते हैं। अब देखिए क्या होता है, जब वो इस जगह से निकलते हैं, जब सौ रुपए पर ज़्यादातर लोगों ने खरीदा था तो एक बड़ा सा वॉल्यूम यहां बना था, जब उसी जगह से दोबारा लोग निकलते हैं तो एक बड़ा सा वॉल्यूम यहाँ बन जाता है। तो बेसिकली किसी भी स्टॉक के पास में अपनी एक मेमोरी होती है, एक स्टॉक के पास अपनी एक मेमोरी होती है, उस मेमोरी की वजह से ये सपोर्ट रेसिस्टेंस बनते हैं। जरा सोचिए, हम लोग अभी बात करते हैं कि रेडिको खेतान कहां पे खरीदे थे हम लोग, या विमटा लैब, छोड़िए सब कुछ, विमटा लैब हम लोग कहां खरीदे थे, तो हम लोग कहते हैं सौ रुपए पे। अगर आज की डेट में विमटा लैब में कुछ और ना हो, सब कुछ ठीक ठाक रहे और विमटा लैब अगर सौ रुपए पे आ जाए तो हम लोग क्या करेंगे, भर भर के खरीदेंगे। क्यों? विमटा लैब सौ पे खरीद चुके हैं, ये मेमोरी है इस स्टॉक की, उस स्टॉक की, उस स्टॉक से रिलेटेड जो ट्रेडर्स हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी। एक बात सुनिए आपने, जब कहते हैं कि आइडिया जब भी कभी भी चार रुपए पे आओ इसको खरीद लो और बारह रुपए पे बेच दो, ये क्या है? जब भी कभी चार रुपए पे आए खरीद लो, ये उस स्टॉक की मेमोरी है। वो मेमोरी कैसे बनती है? जो इसके अंदर लाखों करोड़ों लोग एक साथ ट्रेड करते हैं एक पर्टिकुलर लेवल पर, इस वजह से मेमोरी बनती है। समझ आई बात? इस वजह से सपोर्ट और रेसिस्टेंस इसलिए काम करता है बिकॉज ह्यूमन साइकोलॉजी उसके साथ रिलेटेड होती है। एक पर्टिकुलर लेवल पर बहुत सारे लोगों ने एक साथ खरीदा होता है, वो उसकी मेमोरी के अंदर आता है, उसी लेवल के आसपास में लोग प्रॉफिट बुक करते हैं। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि भाई सपोर्ट रेसिस्टेंस लगाया कैसे जाता है? कुछ नहीं करना होता आपको, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि जिसके लिए आपको किसी सेमिनार में जाना पड़े और लाखों रुपए देने पड़े। मतलब लाखों तो बहुत दूर की बात है, इसके लिए तो भूजी भांग ना दे कोई, मतलब हम तो बिल्कुल ना दे भूजी भांग। ठीक है, एक सिंपल सी इस लाइन को उठा लीजिए और इस लाइन को चार्ट के ऊपर वहां ले जाके छोड़िए जहां पे ये सबसे ज्यादा पॉइंट टच कर रही हो। ये देखिए, एक बात समझ लीजिएगा, अगर आप ये सोचेंगे कि सपोर्ट या रेसिस्टेंस लगेगा तीन सौ सोलह रुपये पचास पैसे पे तो गलती कर रहे हैं। सपोर्ट रेसिस्टेंस का एक जोन होता है तीन से पांच परसेंट के, ठीक है ना। जैसे ये है तो ये पूरा जोन है सपोर्ट रेसिस्टेंस का, ठीक। तो ये लकीर अपनी ऐसे चलाते रहिए और चलाते चलाते लाके उस जगह पे छोड़ दिए जिस जगह पे सबसे ज्यादा पॉइंट टच कर रहे हो। हो गया। ये है बेसिकली सपोर्ट रेसिस्टेंस। अब मजेदार चीज क्या है कि स्टॉक जब भी कभी इस लाइन के ऊपर जाएगा और उसके बाद जब गिरना शुरू करेगा तो ज्यादा चांस है कि इस लकीर के पास आकर रुकेगा, यहां पर सपोर्ट लेगा, ठीक है ना। रेसिस्टेंस, मजेदार चीज देखिए, ये स्टॉक यहीं पे आके कुछ टाइम के लिए क्यों रुका? क्योंकि इससे पहले ये रेसिस्टेंस जोन इसका एक लौता था, इसलिए जब स्टॉक आएगा तो यहां पे आके एक बार रुकेगा। मजेदार चीज दिखाते हैं, वेल्सपन इंडस्ट्रीज, ये स्टॉक हमने अभी अभी ब्रेकआउट शेयर के तौर पर दिया, ये सपोर्ट जोन है, यहां से स्टॉक चलना शुरू किया। अगर हम क्वेश्चन पूछें कि ये रेसिस्टेंस कहां लेगा, स्टॉक कहां जाके रुकेगा, तो देखिए ये वाला एरिया है जिसमें सबसे ज्यादा बार टच हो रहा है, तो इसका मतलब है कि इस एरिया पे आके ये स्टॉक एक बार रुकेगा। क्यों? जिन लोगों ने कभी यहां खरीदा होगा इस जगह के आसपास, जैसे ये स्टॉक वहां आएगा वो बोलेंगे निकलो स्टॉक से भाई, बेचो निकलो, तो 136 के पास आके रुकेगा। समझ आ गया? ये है सपोर्ट रेसिस्टेंस। अब इसमें एक बहुत जरूरी चीज है, देखिए रात भर सोइएगा, दो घंटे के लिए करिएगा इसको तो कभी नहीं आएगा। ये बेसिकली प्रैक्टिस की चीज है, जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा सपोर्ट रेसिस्टेंस आपके फिक्स होते रहेंगे। अब आप कहेंगे कि भाई इसमें तो हजारों सपोर्ट रेसिस्टेंस बन सकते हैं, बिल्कुल बन सकते हैं। आप जितना इस जो चार्ट है इसको क्लोज करते जाइएगा, देखिए इस चार्ट को क्लोज करिए, आपको यहां एक रेसिस्टेंस मिलेगा, यहां एक मिलेगा, देखिए देखते रहिएगा, यहां सपोर्ट मिलेगा, यहाँ सपोर्ट ये है, लेकिन ये तब हो रहा है जब आप बहुत कम टाइम का चार्ट देख रहे हैं। ये कितनी देर का चार्ट हम लोग देख रहे हैं? कुछ पाँच दस दिनों का। क्या हमने ये सिखाया है क्या कि मतलब पाँच दस दिनों का नहीं है, करीब दो तीन महीनों का है, ठीक है ना? क्या हमने ये सिखाया कि भाई चार्ट का जो टाइम फ्रेम है वो कम रखना है? नहीं, चार्ट का टाइम फ्रेम ज़्यादा रखना है, बड़ा चार्ट देखना है। तो बड़ा चार्ट आपने देखा, सपोर्ट रेसिस्टेंस लगाया, क्लियर हो गया कि भैया स्टॉक यहाँ चलना शुरू किया है, वहां पर रुकेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, सपोर्ट और रेसिस्टेंस के आधार पर डिसीजन कैसे दिया जाता है, ठीक है ना? कैसे यह तय किया जाता है कि स्टॉक बाय करना है या नहीं बाय करना है। अब देखिए, ये आपको पता चलेगा। एक पर्टिकुलर ऐसा स्टॉक लेते हैं जिसमें हम लोग अभी कुछ कर रहे हों, ठीक है। आ, मिसाल के लिए कौन सा स्टॉक लें, देखते हैं ज़रा एक मिनट, विमटा लैब में कुछ है क्या? हम्म देखिए क्वेश्चन है कि सपोर्ट रेसिस्टेंस का इस्तेमाल बाइंग और सेलिंग के लिए कैसे किया जाता है, ठीक है। तो जैसे विमटा लैब है, मान लीजिए कि कोई फ्रेश बायर है, कि बिल्कुल नया बायर है जिस, जिसने अभी तक बाई नहीं किया, जिसको बाई करना है, तो वो क्या करेगा? इसका मेजर रेसिस्टेंस जोन कहाँ है? चार सौ चौरानवे या पाँच सौ। ये स्टॉक कब खरीदा जाएगा? जब ये 500 के पार निकलेगा। तब आप कहेंगे कि भैया 500 के पार तो यहां भी निकला था, लेकिन फिर स्टॉक दोबारा नीचे आ गया। बिल्कुल आ गया। तो ऐसा नहीं होगा कि आपने जिस दिन बाई किया बस उसी दिन से स्टॉक भागना शुरू कर देगा और बोलेगा कि हाँ साहब ने बाई कर लिया है तो पीछे मुड़ के नहीं देखना। ना, रेसिस्टेंस के ऊपर जब स्टॉक निकलेगा तो बाई होगा। अगर सेल करना है तो सपोर्ट के नीचे, मान लीजिए विमटा लैब आपने हमारे साथ में अगर सौ रुपए पर बाई किया होता, आज की डेट में यहां आ गया है। अब आप एक मेजर सपोर्ट जोन लगाइए विमटा लैब में, ये आ गया मेजर सपोर्ट जोन 411। अगर विमटा लैब 411 के नीचे जाता है तब आपको इसमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए या फिर इसको सेल करना चाहिए, ठीक है। तो बाइंग कहां होगा? रेसिस्टेंस के ऊपर। सेल कहां होगा? सपोर्ट के नीचे, ठीक है। ये बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में हमने रखा है, अब इससे आसान हम नहीं रख सकते हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इसमें आपको लगातार प्रैक्टिस करती रहनी है। जैसे रेडिको खेतान देखिए, इसको देखिए भाई, ये स्टॉक इस पर्टिकुलर जोन पे आके इतनी देर क्यों रुक रहा है? क्योंकि इसके पास में इंस्टीट्यूशनल मेमोरी यहां की है। ये ये इससे पहले कब का, 2021 का, दिसंबर 2021 में जिस लेवल पे आया था, देखिए वहीं पे आके रुक रहा है इतनी बार। क्यों? जिसने यहां बाई किया था वो यहां बेच के निकल रहा है, वो, वो सप्लाई दे रहा है तो बार बार स्टॉक नीचे आ रहा है, ठीक है। फिर जब जितना उसने बेचा, जितने यहां लोग खरीदे थे, इन्होंने जब पूरा बेच दिया, इस जगह पे सब लोगों ने खरीद लिया, अभी भी खरीदार बैठे थे, कहा कि नहीं भैया हम और खरीदेंगे, तब जो नए खरीदार आए उनकी वजह से स्टॉक और ऊपर निकला, ठीक है। देन रहीम, देखिए कितनी मजेदार चीज है। नाउ ये मेजर रेसिस्टेंस जोन है और आप देखिए कि आज के दिन स्टॉक इसी जोन तक जाके वापस लौटा है। ये कमाल है सपोर्ट रेसिस्टेंस का, ठीक है। तो रहीम अगर हम पूछें कि कहां बाय होगा, तो रहीम जो रेसिस्टेंस जोन है 688, इसके पार निकलेगा तब बाय हो जाएगा। इसमें कोई रॉकेट साइंस थोड़ा है, हम कोई कहीं से, मतलब खैर एमबीए तो हमने करी है फाइनेंस से, लेकिन कोई हम मंगल से पढ़ के थोड़े आए हैं। एकदम सिंपल लैंग्वेज, दो पैसे का नॉलेज, कोई रॉकेट साइंस नहीं, दो पैसे का नॉलेज। इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। हालांकि वो वॉल्यूम से रिलेटेड है, जिस दिन वॉल्यूम एनालिसिस करेंगे उस दिन बताएंगे, बट फिर भी जान लीजिए कि जो ब्रेकआउट होता है, देखिए रेसिस्टेंस के जब ऊपर जाता है शेयर, ठीक है, रेसिस्टेंस जोन के जब ऊपर जाता है तो हम लोग इसको ब्रेकआउट कहते हैं। अगर इस ब्रेकआउट के पास में नीचे वॉल्यूम और आ जाए तो समझ लीजिए कि सोने पर भागा है, सोने पर सुहागा, ठीक है ना। ऐसा ब्रेकआउट अगर आ जाए कि जिसमें वॉल्यूम नीचे आ जाए तो समझ लीजिए कि वो पक्का है बाइंग करने वाली जगह। तो रेसिस्टेंस के ऊपर जाएगा तो ब्रेकआउट है, सपोर्ट के नीचे जाएगा तो ब्रेकडाउन है, समझ आ गया। और अगर ब्रेकआउट में वॉल्यूम है, भाई साहब हैट्स ऑफ है, आपके पास में जैकपॉट लग गया, ठीक है ना। सो ये था छोटा सा सेशन सपोर्ट रेसिस्टेंस। अब इसमें करना इतना है आपको कि प्रैक्टिस करनी है, चार्ट्स डालने हैं, ठीक है, और प्रैक्टिस करनी है खूब कस के। जितना प्रैक्टिस करेंगे, ये सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस का काम है, जितनी आपकी आंखें ट्रेंड होती रहेंगी सपोर्ट रेसिस्टेंस, उसके बाद होगा क्या, आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे देखना, आ, जैसे एक, एक नया शेयर लाते हैं, ठीक है, लाइक इन्फोसिस लाते हैं, ठीक है, और अगर इन्फोसिस के अंदर कहीं सपोर्ट रेसिस्टेंस लगा तो उसको हटा देते हैं, ठीक है। देखो इन्फोसिस में सपोर्ट रेसिस्टेंस नहीं लगा, ठीक है। अब आप देखना कि आंखों का ट्रेंड होना क्या होता है। अगर हम कहें कि इस जगह पर इस चार्ट में एक मेजर रेसिस्टेंस जोन हमको लिख के दो, यहां देखो इधर की तरफ नंबर है, हमको इस रेसिस्टेंस, इस पर एक रेसिस्टेंस जोन बताओ कि कहां पर बनेगा, अप्रॉक्सीमेट अंदाजा चार्ट पे देखो आप, आंखों का ट्रेंड होना क्या होता है, दिख गया? अगर दिख गया है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और फिर हम दिखाते हैं आपको। ये है, ए, ये देखो 1618 वही है। अगर आपने 1620 लिखा है, 1650 लिखा है तो भी चलेगा, बिल्कुल चलेगा, कोई मना ही नहीं, ठीक। ये बेसिकली प्रैक्टिस है, इसको आप जितना करिए। और सबसे मज़ेदार चीज़ क्या करिए कि जो यूट्यूबर्स, अ, लाइव सेशन देते हैं Nifty के, मतलब क्या कहते हैं, ऑप्शन चेन दे रहे हैं, वो दे रहे हैं, ऑप्शन की ट्रेडिंग दे रहे हैं, उनके पास में जाइए, सिवाय सपोर्ट रेसिस्टेंस के और कुछ नहीं है। वो कुछ नया नहीं बता रहे होते हैं, कुछ ऐसा नहीं बता रहे होते जो आपको नहीं पता है, सिर्फ सपोर्ट रेसिस्टेंस है, ठीक है ना। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देखा है बढ़िया है, नहीं देखा है तो देख लीजिए इसको ठीक से और थोड़ा सा सीख लीजिए। और भगवान के लिए महाराज थोड़ा सा सीखने फोकस करो। साढ़े आठ हज़ार लोग देख रहे हैं और जो स्टॉक का आइडियाज़ देते हैं वहाँ पंद्रह हज़ार और सोलह हज़ार लोग देखते हैं। खैर कोशिश करते हैं आगे बढ़ने की, ठीक है ना, धीरे धीरे सिखाते रहेंगे। देन अगला जो, आ, आ, लेकर आएंगे वो मोस्ट प्रोबेबली वॉल्यूम होगा, और नहीं तो फिर टाइप्स ऑफ, uh, चार्टpatterns होगा, ठीक है। देखते हैं कि क्या मन करेगा किसको करने का। ओके, अब हम जा रहे हैं कंपनी पढ़ने के लिए। हमने बताया था आपको मार्को लाइन कंपनी पड़ी हुई है, वो पढ़ने के लिए। बाकी अपना और अपने फोटो का ध्यान रखिए ब्रदर, खूब जम के पढ़िए। देखिए हमारे जो सेशंस हैं ये आप लोगों को बड़े अजीब से लगेंगे, मतलब इसमें कोई आपको ऐसा नहीं लगेगा कि यार बहुत कोई प्रोफेशनल आदमी बना रहा है और बहुत हमको ढंग से सिखाने की कोशिश कर रहा है। उसकी वजह यह है कि जो इंस्ट्रक्टर एबिलिटी है वो हमारे पास में है, ठीक है ना, हमको पता है। और इंगेजिंग तभी होता है, आपको मज़ा तभी आएगा, आप लर्न तभी करोगे जब आप उसको एंजॉय कर रहे होगे। इसीलिए आपको सेशन इतने हल्के फुल्के इस तरह के लगते हैं, ठीक है। अपना और अपने पोर्टफोलियो का ध्यान रखिए ब्रदर, खूब जम के पढ़िए। लर्निंग बहुत ज़रा सी होती है, दो पैसे की लर्निंग होती है, ठीक है ना, इससे ज़्यादा नहीं होती है। बाकी मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। Thank you very much, have a nice day, bye bye.